साथियों, जैसे कि आपको चित्रकूट के त्यागी तपस्वी दिव्य संतों के दर्शन करा रहा हूँ, साथ साथ सत्संग के माध्यम से आप सभी के सवाल भी लेने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी हम जिन महाराज जी के आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था दर्शन कराऊंगा, सत्संग लूँगा, आज उनके सानिध्य हमें मिला है, उनके दर्शन कर रहे हैं। उनके पहले आशीर्वाद लेते हैं, फिर आज की सत्संग शुरू करते हैं। महाराज जी, पहले मेरी तरफ और सभी भक्तों की तरफ से आपके चरणों में साक्षात दंडवत प्रणाम।
जी, श्री सीताराम।
महाराज जी, जैसे कि हर वीडियो में जैसे हमें हर जगह जाता हूँ तो कहता हूँ महाराज जी की संतों की सत्संग ले रहे हैं। तो एक कल किसी भक्त ने पूछा, सत्संग का क्या चमत्कार है, जीवन में क्या प्रभाव है, क्यों तुम हर जार हर जगह जाते हैं सत्संग लेता है, सत्संग लेता है, इसका क्या प्रभाव पड़ता है? तो मेरे मुखारबिंद से वो बात मैंने कहा महाराज जी के द्वारा ही आपको बताऊँगा, सत्संग का बड़ा महत्व होता है। महाराज जी, हमारे सभी भक्तों को बताइए सत्संग का क्या चमत्कार है।
पहली बात तो सत्संग कहते किसको हैं, उस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। जहाँ सत्य का संग हो, जहाँ सत्य का संग है वही सत्संग है। हाँ, जिभ्या हमने जहाँ सत्य का पालन किया, जिभ्या हमने जहाँ सत्य का पालन किया वह सब सत्संग है। दूसरा शंकर भगवान कहते हैं सत हरि भजन जगत सब सपना, भगवान का भजन ही सत्य है। तो सत्संग यानी सत्य का संग करना ही सत्संग है। हम्म, सत्य का संग करना ही सत्संग है। भगवान सत्य हैं, उनका भजन सत्य है। और सत्य बोलना, धर्म न दूसरा सत्य समाना, आगम निगम पुराण बखाना। तो सत्य का सहारा लेना ही सत्संग है। तो <clears throat> ये जो प्रथम भगत संतन का संग जो दिया गया है नवधा भक्ति में, तो संग तो करे या दूसरा में कथा प्रसंग, संत महापुरुषों से भगवान की कथा श्रवण करे, तो कथा सत्संग के द्वारा सब जानकारी हो जाती है। तो सत्संग का ये प्रभाव है कि कुमति हट जाती है, वहाँ सुमति आ जाती है। हाँ, जैसे सबके अंदर सुमति कुमति वास करती है, सुमति कुमति सब के ओर रहाई, नाथ पुराण निगमस कहीं। लेकिन जहाँ सुमति तहाँ संपत्ति नाना, जहाँ कुमति तहाँ विपत निदाना। तो सत्संग के प्रभाव से जो व्यक्ति के अंदर कुमति वास करती है तो उस जगह में सुमति आ जाती है, और जहाँ सुमति आ गई तो जहाँ सुमति तहाँ संपत्ति नाना। तो सत्संग का बहुत बड़ा प्रभाव है। बिनु सत्संग न हरि कथा, तहि बिनु मोह न भाग, मोह गए बिनु रामपद, होई न दृढ़ अनुराग। बिना सत्संग के भगवान की कथा प्राप्त नहीं हो सकती, और बिना भगवान की कथा सुने मोह नहीं भाग सकता, और बिना मोह भागे भगवान के चरण में अनुराग नहीं हो सकता, और जब तक अनुराग नहीं होगा तब तक भगवान की प्राप्ति नहीं हो सकती। इसीलिए मानस जी में लिखा है कि मिला ही न रघुपति बिनु अनुरागा, किए जोग तप ज्ञान विरागा। भगवान जी बिना अनुराग के नहीं मिलते।
तो इसीलिए सत्संग का बहुत बड़ा प्रभाव है।
महाराज जी, जैसे कि परिवार सबसे बड़ा एक माना गया है कि परिवार हर गृहस्थी में एक परिवार बना रहता है और परिवार में पर परस यानी आपस में सब में प्रेम बनने का मूल मंत्र क्या है या मूल जड़ क्या है?
जी, तो मूल जड़ तो इस युग में ये बताया गया है, अगर भगवान नाम की आसरा यानी सहारा कोई ले, क्योंकि चार युग होते हैं, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग। चार युगों के अलग अलग कर्म बताए गए हैं, चार युगों के अलग अलग धाम बताए गए हैं, चारों युगों के अलग अलग वृक्ष हैं। <clears throat> तो चार युगों के अलग अलग कर्म किया है। तो सतयुग का कर्म है ध्यान, जो भगवान के ध्यान करते थे लोग, ये सतयुग का कर्म है, ध्यान है प्रथम युग। अब मख विधि दूजे, दूसरा युग आया त्रेता युग, तो उसमें यज्ञ की प्रधानता थी, जैसे अश्वमेध यज्ञ, पुत्रेष्टि यज्ञ, धनुष यज्ञ आदि, ये सब त्रेता युग में हुए, तो यज्ञ की प्रधानता थी। तीसरा युग आया द्वापर युग, तो द्वापर कर रघुपति पद पूजा, नरभव तरहि उपाय न दूजा। इसलिए गोवर्धन पूजा भगवान कृष्ण ने करवाया, पूजा की प्रधानता थी द्वापर युग में। चौथा युग आया कलयुग। आप सब जानते हैं कलयुग केवल तो भगवान के नाम इस युग में आधार है। भगवान की कथा कलयुग केवल हरिगुण गाहा, गावत नर पावई भव था। तो इस युग में भगवान के नाम जप करेंगे तो उस परिवार में सुमति आ जाएगी, क्योंकि जो भगवान के नाम है वो समर्थ हनुमान जी के समान है। एक चौपाई भी है, काल नेमि कलि कपट निधानो, नाम सुमति समर्थ हनुमानो। भगवान का जो नाम है समर्थ हनुमान जी के समान है। और हनुमान जी ने किसका उद्धार किया था? काल नेमि का। तो जिस प्रकार से श्री हनुमान जी महाराज ने काल नेमि का उद्धार किया, इसी प्रकार से हम सब के सामने जो कलयुग है, एक तो काल नेमि कलि, कलि माने कलयुग, यही ये, ये कलयुग ही काल नेमि है।
कलयुग।
हम्म, काल नेमि कलि कपट निधान हो, कपट करने का निधान है। और नाम सुमति समर्थ हनुमान हो, भगवान का जो नाम है ये सुमति प्रदान करने वाला है, समर्थ श्री हनुमान जी के समान है। हम्म, ये हनुमान जी क्या करते हैं? कुमति निवार सुमति के संगी। इसी प्रकार भगवान के नाम जो कोई जप करेगा तो उस परिवार से कुमति हट जाएगी, तो वहाँ सुमति आ जाएगी, और जहाँ सुमति आ गई वहाँ सब सुधर गया, सब सुधर गया, उस परिवार में सुख शांति अपने आप। अच्छा, भगवान के नाम है कहाँ, वो भी सुन लीजिए। हम सुनाए करते हैं कि भगवान के नाम आप सबके नाम में है।
कैसे?
तो लोग प्रश्न किया करते हैं महाराज कैसे सब में सब में है? तो भगवान के नाम सब में कैसे है वो सुन लीजिए। किसी व्यक्ति का जो नाम है तो उस नाम में जितने अक्षर हैं उतने अक्षर के हम चार गुना करते हैं, चार गुना, और पांच जोड़ते हैं उसमें, दो गुना करते हैं और आठ से भाग देते हैं, तो अंत में सबके नाम में शेष दो बचेगा, दो अंक।
हम्म।
वही राम नाम है, चाहे छोटा नाम किसी का हो या बड़ा नाम हो। हैं, ये कि, कितना बड़ा सूत्र है ये। एक अक्षर से लेकर के जितने अक्षर का नाम हो सबके नाम में चार गुना करें, पाँच जोड़ें, दो गुना करें, आठ से भाग दें, तो आप सबके नाम में अंत में दो बचेगा, वही राम नाम है। लोग कहते हैं ना राम नाम सत्य, मुर्दा लेके चलते हैं तो। और हम सबके नाम में यानी जो अंग बने हुए हैं, शरीर के अंग, ये सब दो दो अक्षर से बने हुए हैं। ऊपर से नीचे तक देख लीजिए, सिर दो अक्षर का है,
सी।
आँख दो अक्षर का है, नाक दो अक्षर का है, मुंह दो अक्षर का है, कान दो अक्षर का है, हाथ दो अक्षर का है, पेट दो अक्षर का है, पीठ दो अक्षर का है, पैर दो अक्षर का है, हैं? यानी राममय है, सिया राममय सब जगह जाने। तो राम नाम <clears throat> सबके नाम में है। अब रही बात उदाहरण के लिए किसी का नाम ले लीजिए तो समझ में आएगा। आपका शुभ नाम क्या है?
मेरा नाम कन्हैया है।
कन्हैया। कितने अक्षर के हो गए?
यस, ऐसा तो साढ़े तीन
हाँ, तो साढ़े नहीं गिनेंगे, या तो तीन गिनिए चाहे चार गिनिए, साढ़े गिनेंगे तो नहीं आएगा, चार गिन लीजिए।
चार गिन लिया।
तो चार के हमने चार गुना कर दिया, सोलह हो गया, चार चौके सोलह, पाँच जोड़ दिया गया उसमें
सोलह। सोलह हो गया। इक्कीस।
इक्कीस हो गया, इक्कीस के दो गुना कर दिया गया,
फोर्टी टू बे हाँ।
हाँ बयालीस हो गया, बयालीस में आठ से भाग दिया गया, आठ पाँचे आठ पाँच चालीस, दो बचे, वही राम नाम बच गया आपके नाम में।
हाँ।
हाँ? और किसी का नाम ले लीजिए, हाँ राधा नाम ले लीजिए, दो अक्षर का है, दो के हमने चार गुना कर दिया,
एक राधा नाम है। राधा। हाँ। आठ।
आठ हो गया, आठ में पाँच जोड़ दिया गया,
तेरह।
तेरह हो गया, तेरह के दो गुना कर दिया गया, छब्बीस हो गया।
छब्बीस।
अब आठ से भाग दिया दिया गया, आठ त्रिके,
चौबीस। दो बचे। ये हम दोनों के नाम थे।
हाँ आठ त्रिक चौबीस, दो बचा, हाँ हाँ ये <laughs> जी जी जी।
मेरे घर अर्धांगिनी का नाम राधा था, मेरा नाम कन्हैया।
तो ये तो दो और चार का हो गया मान लीजिए। एक अक्षर में भी किसी का नाम एक अक्षर का भी हो उसमें भी दो ही बचेगा, ये भी सुन लीजिए। कोई भी अक्षर ले लिया जाए, एक अक्षर ले लिया जाए, एक में भी दो ही बचेगा। कितना बड़ा सूत्र है ये।
हाँ, भेद किसी में नहीं किया गया, सबके चार गुना किया गया, सब में पाँच जोड़ा गया, सब में दो गुना किया गया, सब में आठ से भाग दिया गया, सब में दो ही बच रहा है अंत में। ये क्या है? जब सबका नाम छोटा बड़ा है तो छोटा बड़ा अंक भी आना चाहिए उसमें, है? तो दो ही आ रहा है सब। इसलिए जो सत्य वस्तु है वो बच जाता है, बाकी सब हट जाता है। वही राम नाम सबके नाम बच जाता है। अब ये प्रश्न ये बनता है कि हमने चार गुना क्यों किया सब में?
हाँ, ये भी बता दीजिए, इसके पूरा सारांश भी आ जाएगा सामने, कोई तर्क कर भी सकता है
है ना? जी जी, कर सकते हैं तर्क, चार गुना क्यों किया गया सबके नाम में, है नहीं?
कि महाराज जी कोई सेटिंग की हुई थी।
<coughs> पाँच क्यों जोड़ा गया सबके नाम में,
जी महाराज, इनका भी बताइए कि
है ना? दो गुना क्यों किया गया, आठ से भाग क्यों दिया गया, प्रश्न है।
जी।
तो चार गुना सबके नाम में इसीलिए किया गया कि चार युग होते हैं,
चार युग होते हैं,
सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, और चार वेद होते हैं।
चार वेद होते हैं।
तो चारों युगों में, चारों वेदों में राम नाम का प्रभाव रहा है और रहेगा।
रहेगा।
इसीलिए सबके नाम में चार गुना किया गया।
और आठ
पांच क्यों जोड़ा गया पहले?
पांच, पहले पांच क्यों जोड़ा गया?
तो पांच क्यों जोड़ा गया? तो पांच इसीलिए जोड़ा गया कि सबके शरीर में पांच तत्व होते हैं।
पांच तत्व
पांच तत्वों से सबका शरीर बना हुआ है। क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंच रचित अति अधम शरीर।
पहला
अगर भजन नहीं हो रहा है तो अति अधम है, अति अधम शरीर। अब भजन हो रहा है इस शरीर से तो सोई पावन सोई सुभग शरीरा, जो तन पाए भजिए रघुवीरा। हम्म तो क्षिति जल पावक गगन, क्षिति मैंने क्या होता है?
जी
सबसे पहला नंबर में है क्षिति,
मिट्टी,
पृथ्वी तत्व है ये।
पृथ्वी तत्व
इसलिए पृथ्वी पर हम लोग हैं क्योंकि हम सबके शरीर में पृथ्वी तत्व का अधिकता ज़्यादा है, हाँ, इसलिए पृथ्वी पर हैं।
अधिकतर है।
अब पहले नंबर में यही दिया गया क्षिति, हाँ, और जल पावक में अग्नि जो भोजन पचाती है, जठराग्नि जैसे बोलते हैं। क्षिति जल पावक, गगन मने आकाश, अंदर जो हम लोग ढाई सौ ग्राम जो भोजन कर लेते हैं जो भी, तो अंदर जगह ना होता तो कहाँ जाता है, वो जगह ही आकाश तत्व है।
आकाश, वायु
और समीरा मने हवा, हवा लेते हैं। तो पांच तत्व पहले था, पांच तत्व अभी भी है शरीर में। इस पांच तत्व को चलाने के लिए हम अभी पांच तत्वों का सहारा लेते हैं, इसीलिए सबके नाम में पांच जोड़ दिया गया।
ले रहे हैं, छोड़ दिया गया।
अब दो गुना क्यों किया गया सबके नाम में, है ना?
हाँ, दो गुना क्यों किया,
तो दो का नाश कभी नहीं होता है।
किस प्रकार?
जैसे ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि।
यहाँ से
जैसे ईश्वर का नाश नहीं होता है तो ईश्वर का जो अंश जीव है उस जीव का भी नाश नहीं होता।
नहीं होता।
जैसे हम सब क्या है, जीव जीव में आते हैं, हाँ, तो जीव का कभी नाश नहीं होता।
हाँ,
ये शरीर का नाश होता है, ये शरीर बदलता रहता है। हाँ, जैसे हम कमरे में हैं तो कमरे थोड़े हो गए। इसी प्रकार से जीव शरीर में है तो शरीर नहीं होगा, शरीर अलग है और जीव अलग। जीव चेतन शक्ति है, शरीर जड़ है। हम्म? तो जैसे ईश्वर का नाश नहीं होता, इस प्रकार जीव का भी नाश नहीं होता।
नहीं होता।
ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन है, अमल है, सहज सुख राशि है। क्योंकि सुख के यानी जो भगवान है, सुख की राशि उनका अंश है जीव। सभी चींटी से लेकर के सभी जितने प्राणी हैं सुख क्यों चाहते हैं? क्यों सुख के अंश हैं वो। भगवान राम जी कौन है? सो सुख धाम राम अस नाम, अखिल लोकदायक विश्राम। जो आनंद सिंधु सुख राशि, सुख की राशि है भगवान राम जी। हाँ, जो आनंद सिंधु सुख राशि, सीकर ते त्रैलोक सुपासी। सीकर मैंने एक बूंद में तीनों लोगों को सुपास कर दिए हैं और सुख के समुद्र स्वयं है। इसीलिए सभी लोग उन्हीं के अंश हैं, तो इसीलिए सुख चाहते हैं सभी लोग। हर प्राणी सुख चाहता है, चींटी से लेकर के जितने जीव जंतु छोटे बड़े हैं सभी सुख चाहते हैं, क्यों? सुख के अंश ही हैं इसलिए। तो ईश्वर अंश जीव अविनाशी दो का नाश नहीं होता है, इसीलिए दो गुना सबके नाम में किया गया।
किया गया।
अब आठ से भाग क्यों दिया गया? आठ पहर होते हैं चौबीस घंटे में, ठीक, चौबीस घंटे में आठ पहर होते हैं, तो आठों पहर राम नाम का जप किया जा सकता है। कितने लोग कहते हैं ना सुबह शाम कर लेते हैं महाराज, तो सुबह शाम से काम नहीं चलेगा। धन्यास्ते कीर्तना पिबंती सततम श्री राम नामामृतम। सतत या निरंतर जप होना चाहिए आठों पहर। राम राम जपो जिए सदा सानुराग रे, कली न विराग जोग जाग तप त्याग रे। कलयुग में न जोग न जग न त्याग न विराग, हाँ, ये सफल नहीं होंगे। सफल अगर होंगे भी तो <clears throat> Ram नाम के सहारा लेना पड़ेगा। राम नाम क्या है युग में? अंक है। अगर अंक है तो आप जीरो बढ़ाते जाइए, दस गुना होता जाएगा। जैसे परिक्रमा लगा रहे हैं, परिक्रमा लगा रहे हैं तो शून्य तैयार हो रहा है, जीरो। अब जीरो में अंक, जीरो के पहले अगर अंक नहीं है तो जीरो क्या करेगा? शून्य से शून्य, उसका कोई मतलब नहीं।
सुनने से वो तो कोई कोई वैल्यू नहीं रही।
हाँ? और अंक है अगर पहले तो दस गुना हो गया।
दस गुना
तो इसलिए लिखा है राम नाम को अंक है, सब साधन है शून्य, अंक गए कछु हाथ नहीं, अंक रहे दस गुण। अगर अंक है तो दस गुना हो जाएगा। हाँ? केवल परिक्रमा ही नहीं, जितने सत्कर्म हैं सब साधन है सुनने, चाहे गंगा स्नान करिए, दान पुण्य करिए, तीर्थ व्रत करिए, जप तप करिए, यानी राम नाम पहले उच्चारण करिए। इसे हनुमान जी कहीं चलते हैं तो क्या बोलते हैं?
जय श्री राम।
हाँ, क्यों बोलते हैं जय श्री राम?
एक अंक है पहले।
अंग पहले तैयार करते हैं। हाँ
महाराज जी जैसे माफ़ी चाहता हूँ, मैं मैं कभी कभी क्या होता है, कहना नहीं चाहिए, सुलभ शौचालय जा रहा हूँ या ऐसा कुछ काम करता हूँ, फिर भी मेरा नाम आ जाता है, तो क्या मुझे दोष लगेगा या अशुद्ध तो नहीं होता कोई?
हाँ, हम्म, दोष नहीं लगेगा, नहीं अशुद्ध नहीं होते हैं
जैसे कि जैसे कहना कि सोच में या डोलने जाता हूँ, कभी कभी क्या होता है मन में आ जाता है, हरदम वो छवि आ जाती है, तो उस जिव्या को क्या करना चाहिए उस समय?
जी। हाँ जी जी। तो हाँ, नहीं, उस समय जो राम इच्छा से उसमें कोई दोष नहीं लगेगा। भगवान का नाम ऐसा वस्तु है, सभी अशुद्धियों को शुद्धिकरण करने वाला है। एक व्यक्ति था, बहुत पापी था, तो एक सुअर आया, उसको ढकेल दिया, तो गिरते समय हराम कहा कि हराम ने मार दिया हमको।
हम्म।
जब दूत आए उसको लेने के लिए, बोले बहुत पापी है, भगवान दूत भी आ गए। भगवान दूत ने दूत ने कहा कि राम जी का नाम लिया है, हाँ राम ने मारा। तो हराम में राम शब्द है कि नहीं? हाँ, कितने अशुद्ध अवस्था में उच्चारण किया था उसने, फिर भी भगवान का नाम चला गया खाली हराम कहने से। हाँ, तो चाहे हराम कहे, चाहे विश्राम कहे, चाहे बलराम कहे, चाहे राम कहे, उसमें राम शब्द होना चाहिए।
जी।
हम्म, तो वह भगवान का जो नाम है, माने किसी भी स्थिति में, किसी स्थिति परिस्थिति में, शुद्धि अशुद्धि में कभी भी। अच्छा, एक बात और ध्यान दीजिए, जजमान आता है स्नान करके,
हम्म।
सुंदर वस्त्र पहन के आता है, शुद्ध होकर के आता है, फिर भी आचार्य जी लोग क्या करते हैं?
हाँ। गंगा पवित्र
हाँ, <clears throat> पवित्र करते हैं, कुशा से कहते हैं अपवित्र पवित्र वा सर्वावस्थांगत विवाह यह स्मृत पुंडरीकाक्षम सुवाह्याभ्यंतर। शुद्धि क्यों करते हैं? वो तो शुद्ध होकर के आया है। हम्म, तो इसका मतलब है कि अब यह शुद्ध है वो।
अभी अशुद्ध।
हाँ, भगवान के नाम से ही शुद्ध होगा। स्वबाह्याभ्यंतर सूची, भगवान के नाम लिखा यह स्मृत पुंडरीकाक्षम, जो पुंडरीकाक्ष भगवान का नाम है अनंत नामों में, ये पुंडरीकाक्ष भगवान का नाम है। तो यह यह स्मृत पुंडरीकाक्षम स्वबाह्याभ्यंतर सूची, बाहर भीतर की शुद्धि भगवान के नाम से होती है।
तो महाराज जैसे आपने कहा स्नान, अगर बिना स्नान किए हुए, बिना नहाए धोए अगर परिक्रमा लगा ले या मंदिर चला जाए, क्या फिर उसको दोष लगेगा? अगर उसने राम नाम लेके जा रहा है और नहाया नहीं है, स्नान नहीं किया, तो उस समय क्या करना है?
पहली बात तो देखिए, कुछ कर्मकांड के नियम हैं मंदिर जाने के लिए, ठीक है।
हाँ, मंदिर जाने के लिए।
भगवान के नाम तो शुद्ध करता ही है, कुछ कर्मकांड में ऐसे नियम है जो स्नान करके ही मंदिर में जाना चाहिए।
हम्म।
जैसे गोस्वामी जी से किसी ने पूछा कि महाराज जी आप मानस लिखे हुए हैं, सभी लोग रामायण लिखे थे, वाल्मीकि रामायण, वेद व्यास जी ने भी लिखा राम इच्छा से रामायण, हाँ, और वाल्मीकि जी ने वाल्मीकि रामायण लिखा, और आप जो मानस लिखे हैं,
हम्म। हम्म।
तो इसका मतलब क्या हुआ, तुलसीदास जी कहते हैं कि जो शुद्ध हो गए हैं, मंदिर में जाने कुछ नियम है, तो जो शुद्ध हो चुके हैं तो वो तो रामायण में जाएं, यानी भगवान के मंदिर में जाएं। और जिसको शुद्ध होना है वो मान मानस में आए, यानी मान सरोवर है ये, मानस माने मान सरोवर है, हाँ, तो इसमें आकर शुद्ध हो पा ले, हाँ, और फिर फिर यह मंदिर में जाए। तो मंदिर में जाने के लिए कुछ राम इच्छा मर्यादा है कि स्नान करके ही शुद्ध होकर जाना चाहिए। वैसे जबकि भगवान के नाम से ही शुद्धिकरण, मान के चलिए आप स्नान कर भी लिए,
हम्म,
अब भगवान के नाम नहीं जपे, फिर भी अशुद्ध है।
हम्म,
तो भगवान के नाम जप करने से यानी बाहर भीतर दोनों की शुद्धि होती है।
हम्म।
फिर भी मंदिर में जाने की कुछ मर्यादा है, तो स्नान करके जाना चाहिए। और राम जी की इच्छा से है, क्योंकि जल में वरुण देवता का वास है, तो इसका भी प्रभाव पड़ता है। तो भगवान के नाम तो शुद्धि अशुद्धि हर समय, खाते पीते राम कहो, सोते जगते राम, चलते फिरते राम कहो, दुख में सुख में राम, हर स्थिति में। अच्छा, जो परमहंस लोग हो गए हैं वो मंदिर में जाएं बिना स्नान किए भी, हाँ, तो उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं। जो परमहंस हो गए हैं, हाँ, परमहंस, तो उनके लिए राम जी की इच्छा, जो समर्थ हो गए हैं, भगवत स्वरूप है, वो बिना स्नान किए भी कहीं चले गए मंदिर में भी, उनके लिए सब बराबर है। हमेशा चूँकि भगवान को उसमें रहते हैं ध्यान में। हम्म, हम्म,
महाराज जी जैसे कि एक पिता का सवाल है, कोई हमारे साधक है जो जुड़े हुए राजस्थान से ही है, वो कह रहे हैं अगर पुत्र सेवा ना करे, पुत्र अपना कर्तव्य नहीं कर रहा है, तो उस समय उनको पिता को क्या करना चाहिए?
जी
अगर पुत्र आध्यात्मिक जा रहा है तो क्या करना चाहिए? अगर पुत्र अपने अलग घर बसाना चाहता है तो क्या करना है? दोनों परिस्थितियों में क्या करना चाहिए? दो उनके पुत्र हैं, एक आध्यात्मिक की तरफ जा रहा है, एक गृहस्थ की तरफ जा रहा है, और दोनों ही अब अपना कर्तव्य नहीं निभा रहे हैं।
हम्म, जी हम्म,
एक तो कह रहा है मैं संतों के पास जाऊंगा, एक कह रहा है मैं तो अपना घर बसाऊंगा। अब उस समय उस पिता को क्या करना, क्या करते हुए?
हम्म। देखिए, उस समय यह है, पहले तो प्रयास करें दोनों को समझाने के लिए। अगर दोनों नहीं मान रहे हैं तो जो शिव जी ने जो औषधि को खाया, उस औषधि को खा लेना चाहिए। ऐसी परिस्थिति में शिव जी ने ऐसी औषधि खाई, उस औषधि को ऐसे समय पर सबको खा लेना चाहिए।
कौन सी? कौन सी?
जैसे सती जी को समझाने का प्रयास शिव जी ने बहुत किया था,
क्या था?
बहुत अनेकों प्रकार समझाने का प्रयास किया था शिव जी ने कि सती मान जाओ, वो हमारे इष्ट देवता हैं, हमारे भगवान हैं, उनके परीक्षा लेने मत जाओ, उनको प्रणाम करो आदि आदि। हम्म? लेकिन आ, लिखा है कि लागन उर उपदेश यद्यपि कहो शिव बार बहु, हाँ, बोले बिहस महेश हरि माया बल जान जी। अब हमारे बस का नहीं है, हरि के माया इसको पकड़ लिया है। तो उस समय शिव जी ने औषधि खाई, होई ही सोई जो राम रचि राखा, को कर तर्क बढ़ावे शाखा। कौन तर्क बढ़ाते रहे, जब समझाने से नहीं मान रही है तो अब जो भगवान रचे होंगे वही होगा, भगवान के ऊपर छोड़ दीजिए। हाँ, इस औषधि को जो खा लेना चाहिए भगवान के ऊपर छोड़ करके, और बिल्कुल निश्चिंत हो जाना चाहिए। और भगवान के ऊपर छोड़ करके शिव जी खाली नहीं बैठे थे। अस कही लगे जपन हरि नामा, गई सती जहाँ प्रभु सुख धामा। ऐसा शिव जी जब होई सोई जो राम रचि राखा, कोकर तर्क बढ़ावे शाखा। अब जो भगवान रचे होंगे वही होगा। अपना तर्क छोड़ करके और जो है भगवान का नाम जप करने लगे। अब भगवान जो करेंगे वही होगा। तो देखिए भगवान सुधार दिए कि नहीं सती जी को, अनेकों रूप वहाँ दिखाना शुरू कर दिए। वो परीक्षा लेने गई थी सी, हाँ, सीता जी का वेश बना करके।
खुद की परीक्षा होगी।
अब ये उनको पता नहीं कि यह सीता जी पीछे पीछे चलती हैं राम जी के, हम्म, और जहाँ अपना चरण धरती हैं, राम जी जहाँ अपना चरण धरते हैं तो सीता जी उसको बचा बचा चलते चलती हैं कि हम अपना चरण न रखेंगे पाप लग जाएगा। दूसरा भाव, लक्ष्मण जी दोनों का चरण बचा के चलते हैं, राम जी का भी सीता जी का भी। हाँ, ऐसा लिखा है मानस जी में कि प्रभुपद रेख बीच बीच सीता, धरति चरण मग चलति सभीता। जहाँ जहाँ राम जी अपना चरण धरते हैं उसको बचा बचा सीता जी चलती हैं, और लक्ष्मण जी दोनों का चरण बचा बचा चलते हैं। प्रभुपद रेख बीच बीच सीता, धरति चरण मग चल सभीता। और नीचे क्या लिखा है लक्ष्मण जी के बारे में? सीय राम पद अंक बराए, लखन चलहि मग दाहिने बाएं। सीता राम जी के चरण को बचा बचा करके लक्ष्मण जी बाएं कहीं दाहिने इस तरह चलते, कितनी परेशानी होती होगी। लेकिन जब सती जी सीता जी वेश बना के चली तो लिखा है कि आगे होई चली पंथ तहीं जहीं आवत नरभूप। और राम जी की आगे आगे चलने लगी थी। हाँ, तो सीता जी वेश तो बना ली, लेकिन <clears throat> उनको चलना नहीं आया, आगे आगे चली। लक्ष्मण जी बेचारे पहचान लिए पहले, ये तो उमा है, सीता के वेश बना के यहाँ कैसे। लेकिन लक्ष्मण जी ने कुछ बोला नहीं। हम्म, कहीं न सकत कछु अति गंभीरा, प्रभु प्रभाव जानत मत धीरा। भगवान राम जी पास में गए। राम जी ऐसे हैं जिनका सुमिरन करने से ही सारी अज्ञानता समाप्त हो जाती है। सुमिरत जाहि मिटई अज्ञाना, सोई सर्वज्ञ राम भगवाना। जिनका सुमिरन करने से सारे अज्ञान समाप्त हो जाते हैं।
ऐसे राम जी के सामने कौन अपनी अज्ञानता दिखाएगा, चतुराई दिखाएगा? हाँ, किसकी चलेगी? राम जी गए तो सती जी प्रणाम किए। सती जी ने विचार किया कि भगवान भगवान नहीं है, ये हमको प्रणाम कर रहा। फिर तुरंत अपने प्रसंग को बदल दिया भगवान ने, हाँ, और कहा कि महादेव जी कहाँ हैं, आप अकेले हैं जंगल में कैसे? तब तुरंत दिमाग में आया कि ये तो साक्षात भगवान है, तो जान गए हमको। अब राम इच्छा से तुरंत चल देती हैं, कुछ बोलती नहीं है। जब चल देती हैं तो राम जी ने सोचा महादेव जैसे महापुरुष का अपमान उन्होंने किया, कहना नहीं माने, और वह हमारा नाम जप कर रहे हैं शिव जी। हम्म? तो भगवान कहते हैं जो तू हमारे नाम पर तो हम तेरे काम पर, और जो तू अपने काम पर तो हम अपने धाम पर। अगर कोई हमारा नाम जप करेगा, भगवान कहते हैं कोई हमारा नाम जप करेगा तो उसका हम काम संभालेंगे, और जो अपना काम संभालने में लगा रहेगा तो हम अपने धाम में बैठे हैं। हैं? संभालो, कितना संभाल रहा है। तो भगवान के नाम जो कोई जप करता है, हम्म, तो उसका संभालते हैं भगवान काम। तो शिव जी वहाँ नाम जप कर रहे हैं और भगवान यहाँ उनका कार्य संभाल रहे हैं।
तुम लोग व्यवस्था है। कल हाजी को कोई व्यवस्था नहीं
और सती जी को केवल राम रूप ही नहीं, वहाँ लक्ष्मण जी के साथ और सीता जी के साथ, सोई रघुबर सोई लक्ष्मण सीता देख सती यति भई सभीता।
है। बड़ा बड़ा हनुमान कल बारह कल तो दंडोती बुलाया था। हाँ तो कल हाजी की व्यवस्था हमसे यहाँ पंडित जी बोले कि नहीं है।
सोची अभी तो ये विलाप कर रहे थे, हे खगमृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग रैनी।
हमसे तुमने बोले महाराज तो माता मैं अपने वही।
अब सीता साथ में कहाँ से आ गई? हाँ? अब तुरंत मुंह घुमाती हैं तो वहाँ भी तीनों रूप दिखाई दिए। मैंने देखे जहाँ तहाँ रघुपति जेते, शक्ति ने सहित सकल सुरते थे। अब जब चारों तरफ रास्ता बंद तो नयन मोदी बैठी मगमाही, आंख बंद करके रास्ते में बैठ जाती हैं। हम्म? राम जी ने सोचा कि अब इनको अनेक रूप दिखा दिया गया है, इनको जाने दिया जाए। भगवान राम जी ने सब अपने रूप को अंतर्धान कर दिया, समेट लिया। और इधर सती जी ने आँख खोल के देखे तो कोई नहीं दिखाई दिया। तो पुनः पुनः नाई राम पर शीशा, चली तहाँ जहाँ रहे गिरीशा, जहाँ शिव जी थे वहाँ चले गए। तो कहने मतलब कि राम जी की इच्छा से, जबकि ये प्रसंग बहुत लंबा है, वहाँ शिव जी ने पूछा भी था कि लीन परीक्षा कौन विधि, जो ईश्वर का परीक्षा ले और उसकी कुशलता बनी रहे, तो लीन परीक्षा कौन विधि, फिर किस विधि से आपने परीक्षा लिया? हम्म? गई समीप महेश तब हंस पूछी कुशलात, लीन परीक्षा कौन विधि, कहो सत्य सब बात। लेकिन वहाँ भी झूठ बोल दी, कछु न परीक्षा लीन गोसाई, कीन प्रणाम तुम्हारे नाई। आपने जैसे प्रणाम यहाँ किया तो वैसे हम भी जाके वहाँ प्रणाम कर ली, हमने कुछ परीक्षा नहीं लिया। फिर शिव जी ने ध्यान धर के देखा, तब शंकर देखे उधर ध्याना, सती जो कीन चरित सब जाना।
शिव जी को बहुत दुख हुआ है तो हमारी माता जी की भेष धारण कर ली, सीता जी को माँ मानते हैं। हाँ, अब शिव जी का बुद्धि बिना काम करने लगा। ध्यान दीजिए, यहाँ बहुत अच्छा प्रसंग है। हाँ, हम इनको त्यागें कि रखें, लीजिए।
माँ का रूप
हाँ हाँ, परम पुण्य तन जाय तजी, किए प्रेम बड़ पाप, प्रगटन कहत महेश कछु, हृदय अधिक संताप। हृदय में बहुत दुख, इनको रखें कि त्यागें। जब शिव जी का <clears throat> बुद्धि काम नहीं किया, क्या करें क्या न करें, तब शंकर प्रभुपद सिरनावा, सुमिरत राम हृदय अस्यावा। शिव जी ने राम जी का सुमरण किया कि आप ही बताइए कि हम इस समय क्या करें। तो उत्तर आ गया, जहाँ सुमरण शुरू किया शिव जी ने राम जी का, सुमिरत राम हृदय असावा, हृदय में उत्तर आ गया कि सती शरीर ने अपराध किया है, सती शरीर से आप परित्याग कर दीजिए। शिव जी ने संकल्प कर लिया, एह तन सती भेंट मोहि नाही, शिव संकल्प की न मन माही। हम्म, देवताओं ने फूल की वृष्टि किया और <clears throat> सती पूछने का बहुत प्रयास की, लेकिन नहीं बताया शिव जी ने। अगर हम बताते हैं तो कैलाश पर्वत जाना है, रास्ता कटना मुश्किल हो जाएगा। हाँ, अगर झूठ बोलते हैं, झूठ बोलने का दोष लगेगा। तो इस, इसमें ती, तीसरा रास्ता निकाला शिव जी ने। तीसरा रास्ता, कभी कभी ऐसा समय आता है सबके जीवन में जो सत्य बोलने पर समस्या खड़ी हो जाती है और झूठ बोलेंगे झूठ का दोष लगेगा।
दोष लगेगा।
तो ऐसे परिस्थिति में क्या करना चाहिए, तीसरा रास्ता निकाल लेना चाहिए और अच्छी रास्ता निकालनी चाहिए। तो शिव जी ने सोचा कि हम अगस्त्य जी के यहाँ से कथा सुन के कैलाश पर्वत जा रहे हैं, बीच की घटना है ये, कैलाश पर्वत अभी पहुँचे नहीं। अगर हम सही से बता देते हैं सती जी को कि हमने आपका परित्याग कर दिया है तो रास्ता कटना मुश्किल हो जाएगा। हुँ? अगर झूठ बोलते हैं तो झूठ बोलने के पाप लगेगा। तो ऐसी परिस्थिति में हमें क्या करना चाहिए? तो कहते हैं शिव जी की सती सुनो, एक कथा याद आ गई है हमको, बहुत सुंदर कथा, सुन लो। तो सती जी ने सोची कि यह छोटी कथा होगी, तो जब छोटी कथा जब सुना देंगे तो दोबारा फिर प्रश्न करूँगी, महाराज कौन सा आपने प्रतिज्ञा किया है, मन में कौन सा प्रतिज्ञा किया, देवता ऊपर फूल की वर्षा की। तो कथा सुनाना शुरू कर दी है। अब कथा पूरी क्या कैसे होगी, तो पूरी नहीं हुई, एक पूरा जहाँ हुआ दूसरा तुरंत तैयार शुरू कर देते रहे। हाँ, चूँकि रास्ता भी लंबा है और पूरा करना है, राम से कैलाश पर्वत पहुँचना है।
लंबा
तो क्या लिखा है, वर्णत पंथ विविध इतिहासा, विश्वनाथ पहुँचे कैलासा। वर्णत पंथ विविध इतिहासा, एक दो नहीं, अनेकों इतिहास सुनाना शुरू। अब कैलाश पर्वत ये पहुंची तो शंकर जी विचार किए कि अब तो अपने आश्रम में आ गए हैं, और सती प्रसन्न होगी चलो अपने घर में आ गए हैं, बता देंगे अब। हाँ, लेकिन शंकर भगवान ने सोचा अगर हम समाधि में नहीं बैठते हैं तो फिर वही समस्या बनी रहेगी। अगर हम बता देते हैं कि हम तुम्हारा परित्याग कर चुके तो इनको कष्ट होगा, और अगर झूठ बोलते हैं तो पाप लगेगा। तो शंकर भगवान समाधि में बैठ गए। हाँ, तीसरा रास्ता ये भी है।
शांत रहना।
हाँ? और कितने वर्षों के लिए? सतासी हजार संवत के लिए, एक दो दिन के लिए, एक दो घंटा के लिए नहीं, लिखा है मानव जी में। बीते संवत सहस सतासी, तजी समाधि शंभु अविनाशी। सतासी हजार संवत के लिए समाधि में बैठ गए। सती समझ गई हमारे परित्याग हो चुका है, भगवान से प्रार्थना कर रही थी हमारे शरीर छूटे। उसी समय शिव जी अपने समाधि को पूर्ण करते हैं, राम नाम का सुमिरन करते हैं। और <clears throat> जब जीव राम नाम का सुमिरन करता है तभी तक जगा हुआ है, समझ समझना चाहिए। राम नाम शिव सुमिरन लागे, जाने सती जगतपति जागे। पहले तो अपनी पति मानती थी, अब इनको जानकारी हुई कि तो जगत के पति हैं, जाने सती जगतपति जागे, जाए सम पद बंधन की नाम। तो कथा भी सुनाए शिव जी ने। ऊपर से यह देवता लोग चले जा रहे थे पिता के यज्ञ में, सती जी के पिता के यज्ञ में, और सती जी पूछ भी रही थी ये सब कहाँ जा रहे हैं। तो <clears throat> Shankar भगवान ने कहा कि ये सब तुम्हारे पिताजी के यहाँ जा रहे हैं। सती जी प्रसन्न हुई कि हमारे पिता के यहाँ यज्ञ हो रहा था, हम भी जाएं। शिव जी ने मना किया लेकिन नहीं मानी, चली गई। वहाँ उनका अपमान हुआ और अपना शरीर वहीं छोड़ना पड़ा पिताजी के यहाँ। वही सती जी दूसरे जन्म में पार्वती बनी। हाँ, फिर शिव जी से और पार्वती जी का विवाह संपन्न हुआ। कहने का तात्पर्य है कि अगर कोई कहना नहीं मान रहा है या कोई कार्य हम करने का प्रयास कर रहे हैं नहीं हो पा रहा है, पहले तो पूरा प्रयास करना चाहिए कि हमारे अनुकूल हो। अगर नहीं हो रहा है तो जो जो शिव जी ने जिस रास्ता को अपनाया, हो यही सोई जो राम रचि राखा, को कर तर्क बढ़ावे शाखा। क्योंकि तर्क की जो है जो शाखा है बढ़ती जाती है, इसका कोई अंत नहीं है। तर्क का कोई अंत नहीं है, ये शाखा है, ऐसा होगा फिर क्या होगा, बोले ऐसा होगा, फिर क्या होगा, बोले ऐसा होगा, ये शाखा बढ़ती जाती है। इसलिए भगवान के ऊपर छोड़ करके भगवान का नाम जपना चाहिए और जो भी उचित होगा तो भगवान उसकी अच्छी रास्ता निकाल देंगे।
महाराज जी, एक मेरी माताओं बहनों का सवाल है जो अभी दो मास से गर्भ में है, उनका एक सवाल है कि स्त्री पेट में गर्भ रहने पर क्या स्त्री संग उचित रहेगा पति के संग, या उस समय उसे क्या करना चाहिए?
कोई उचित नहीं रहेगा, अनुचित है।
अनुचित है।
जैसे कि महाराज जी ने एक ही आपको लाइन में बताया, अनुचित रहेगा, इसका ज़्यादा तर्क की बात नहीं है और हो सके। महाराज जी एक ये जो मेरे भाई है जो एमपी से है, यहीं से, तो वो कह रहे हैं हम शादी कर ली लेकिन मुझे ब्रह्मचारी रहना चाहता हूँ और पत्नी को कैसे समझाऊँ कि मैं ब्रह्मचारी रहना चाहता हूँ या उसको कैसे उसके मेरे अकॉर्डिंग बना सकूँ।
देखिए वैसे भी एक कहावत भी बनी है, एक नारी सदा ब्रह्मचारी, एक नारी सदा ब्रह्मचारी कहावत भी है। अगर वैसे ब्रह्मचारी रहना चाहते हैं तो दोनों रह सकते हैं, हाँ। और दोनों जो है अगर एक नहीं रह पा रहा है, एक रहने पा रहा है तो एक रह आवे, अगर चाह रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, रहे ब्रह्मचारी तो अच्छी बात।
अच्छी बात।
हम्म, ये तो साधना, जिससे जो साधना हो जाए अच्छी बात।
महाराज जैसे कि हर बच्चे के संस्कार में माता का सबसे बड़ा योगदान माँ है। अगर बच्चा बिगड़ता है तो भी माँ का दोष लगता है, कहती माँ की वजह से बिगड़ा है। तो बच्चे के संस्कार किस प्रकार माँ दे कि बच्चा एक सही दिशा में जाए, अपने कुल का भी नाम करे, अपना धर्म और कर्तव्य का भी पालन करे। तो माता पिता का क्या कर्तव्य रहता है उस समय?
हम्म। देखिए <coughs> वैसे पाँच वर्षों तक बताया गया है, पाँच वर्षों तक अपने बच्चों को दुलार करना चाहिए।
पाँच वर्ष तक
पाँच वर्ष तक, पाँच वर्ष तक जो भी बच्चे का जो दोष है वो माता पिता को राम इच्छा से लगता है, बच्चे को नहीं लगता है। पाँच वर्ष तक। पाँच वर्ष के बाद में बच्चे को शिक्षा देना प्रारंभ कर देना चाहिए। ताड़ना मना होता है शिक्षा, है ना, ताड़ित शब्द है।
हाँ।
तो बच्चों को शिक्षा देनी चाहिए, बच्चा ऐसा नहीं करो, ऐसा करो, अच्छी शिक्षा देनी चाहिए। पंद्रह साल का हो जाए उसके बाद में मित्रवत भाव रखना चाहिए, हमेशा उसको पुत्र ही नहीं मानना चाहिए, सखा भाव भी रखे, उससे कुछ सलाह भी लिया करे, सलाह दिया करें उचित, ताकि हमारे न रहने के बाद में हमारा जो भी राजकाज है वो संभाल सके, मित्रवत भाव भी रखे। हम्म? तो <clears throat> कितने रूढ़वादी होते हैं कि हमारे यह तुम पुत्र हमारा कहना नहीं मानते, हम जैसे कहें वैसे जीवन पर्यंत यह अपना दिमाग लगाए रहते हैं। तो ऐसा न करके मित्रवत उनसे कुछ सलाह भी ले, भले आपको मालूम है, भले पिता को मालूम है, लेकिन पुत्र से कुछ सलाह भी ले, उसे कुछ अनुकूल करे भी, हाँ, अच्छी शिक्षा भी दे, बच्चा ऐसा ऐसा ना हो, उचित ऐसा रहे तो कैसा रहेगा, आदि आदि।
तो <clears throat> पाँच साल तक जो भी अपराध बनते हैं बच्चों को लगता है, बच्चों को नहीं लगता है। और ये पाँच साल के बाद में जो भी अपराध लगता है ये बच्चों को लगता है। हाँ, पाँच साल के पहले पहले जो भी अपराध है ये माता पिता के ऊपर जाता है, बच्चे जो भी अपराध करते हैं।
पाँच साल बाद मोह माया की लालच में बच्चों को डांटते नहीं है तो बच्चों का दुष्परिणाम आगे होता है।
आ, कैसा?
जैसे जैसे आपने पाँच साल तो दुलार बताया, पाँच साल बाद उसको जैसे शिक्षा की तरफ अगर डांट या फटकार या कोई थोड़ी बहुत मार हो, अगर वो नहीं करे तो अपने गार्जियन को भुगतना पड़ता है आने वाले टाइम में उसका।
हाँ, गार्जियन को भुगतना पड़ता है। गलत रास्ता पकड़ लेगा तो गार्जियन के ऊपर तो आता ही है।
और अवश्य अगर शिक्षा सही नहीं मिली, वो कच्ची मिट्टी के घड़े की माफी है, चाहे उसको कुछ भी बनाया जा सकता है उस समय।
हाँ। हाँ हाँ जी, हाँ, कुछ भी, जैसे कच्चा मिट्टी है उसको कुछ भी बना सकते हैं, कच्चा बांस है जैसे, हाँ, उसको किसी तरह झुका सकते हैं, धनुष बना सकते हैं और आदि आदि। और वही बांस अगर पक जाएगा, हाँ, तो उसे झुकाइए तो क्या होगा, फट जाएगा, नहीं झुकेगा। हाँ, तो अगर देखिए गृहस्थ आश्रम से ही सभी निकलते हैं, चाहे वो साधु महात्मा हो या किसी विभाग के व्यक्ति हो, चाहे नेता रास्ते में जाए या राम इच्छा कोई अधिकारी वर्ग में हो या राम जी की इच्छा से कुछ भी पद प्रतिष्ठा मतलब जो है, तो ये सब जो है जो भी है विद्यालय में विद्यार्थी पढ़ते हैं और वहीं से सबका जो है अलग अलग रास्ता निकल आता है।
जी। जी।
हम्म? तो ये संस्कार देखिए, शिक्षा के साथ साथ संस्कार अति आवश्यक है। शिक्षा तो चाहिए ही, लेकिन संस्कार अति आवश्यक
अति उससे पहले आवश्यकता है।
है।
मतलब गार्जियन को बच्चों के लिए धन संपत्ति की आवश्यकता नहीं, अच्छी शिक्षा और अच्छे संस्कार दो ही चीज दे दें।
दो चीज़ हैं। तो संस्कार अगर मिल गया तो किसी विभाग में जाएगा वो, चाहे साधु विभाग में जाए, अधिकारी विभाग में जाए या राम जी की इच्छा नेता विभाग में जाए, किसी विभाग में जाए तो अच्छा बनकर रहेगा वो।
महाराज जी माफ़ी चाहता हूँ, कभी कभी एक चीज़ देखता हूँ, जब मैं छोटा था तो हमारे गांव से गलियाँ गुजरती थी तब वो एक संत महात्मा, उसमें छोटे छोटे संत और होते थे, बाल योगी बाल संत।
जी।
तो आज के समय वो देख नहीं पाते या दर्शन नहीं होते। तो क्या आपको लगता है कि धीरे धीरे जो संत है धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं, आने वाले टाइम में जैसे पाँच पीढ़ी दस पीढ़ी बाद ये धीरे धीरे लुप्त होंगे या कि क्या प्रकट होगा उस समय?
देखिए, कलयुग ऐसे ही बढ़ता है तो प्रथम चरण है। अभी जो भी आप देख रहे हैं आपको बानगी दिखाई जा रही है।
अच्छा,
जैसे दुकान में जाते हैं, दाल चावल जो भी सामान रखा रहता है तो दुकानदार क्या करता है, सैंपल दिखाता है कि हमारे दुकान में माल है, उसका विस्तार अलग रखा हुआ है ज़्यादा अधिक मात्रा में।
सैंपल सैंपल
इसी प्रकार से अभी आप जो भी देख रहे हैं, अभी तो कलयुग प्रथम चरण है।
द्वितीय चरण में फिर क्या होगा, तीसरे चरण में क्या होगा, चौथे चरण में क्या होगा, इसी तरह से कलयुग का उम्र बढ़ेगा ना। हम्म, कलयुग जो अत्याचार है, ये कलयुग होगा कैसे, जबकि धर्म का नाश नहीं होगा।
अच्छा।
ध्यान दीजिएगा, सत्य का नाश कभी नहीं होता है किस किसी युग में, सत्य रहेगा। अब रही बात कि जैसे भागवत जी में दिया है कि तीन हिस्सा अधर्म, एक हिस्सा धर्म, तीन पैर तोड़ दिया गया था जैसे बैल का, कलयुग जब आया तो तीन पैर तोड़ दिया, एक पैर से लंगड़ाते हुए चला जा रहा था।
हम्म। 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 हम्म।
कौन? बैल।
बे।
राजा परीक्षित ने कहा कि हमारे राज्य में ऐसा नहीं होगा अन्याय, तुम कौन हो? तो उसने परिचय दिया कि आपका राज्य समाप्त, द्वापर युग, अब हमारा जो हमारा युग आ गया, हम कलयुग हैं। और कलयुग में क्या है, हमारे युग में तीन हिस्सा धर्म रहेगा। ये जो तीन पैर आप देख रहे हैं, हाँ, तो ये तीन पैर ये है क्या है, सत्य, तप और शौच, चार चरण हैं धर्म के, चार चरण हैं। प्रगट चार पद धर्म के कलिमा एक प्रधान, एन केन विधि केन दान करे कल्याण। तो चार चरण धर्म के हैं। तो <clears throat> सत्य, तप और शौच, ये तीन चरण ये हो गए।
हम्म। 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 हम्म।
और चौथा है दान।
दान।
अब दान ये नहीं लिखा है कि कौन वस्तु का आप दान करें किसको, केवल दान लिखा है, कौन किस लायक है, लेने लायक और देने लायक, बस ये अपने ऊपर निर्भर करता है लेने देने, किसको देना चाहिए किसे लेना चाहिए।
पात्र कुपात्र।
हम्म, दान शब्द है। ज्ञान दान भी है, नाम दान भी है, हाँ, आदि आदि बहुत से दान है। तो ये सब दान में आते हैं, <clears throat> किसको लेना चाहिए किसको देना चाहिए। तो राम जी की इच्छा से इस चार चरण हैं। तो कलयुग यही कहा था कि हमारे युग में तीन चरण नहीं रहेंगे, इसीलिए हम तीन चरण तोड़ दिया है, एक चरण रहेंगे दान। हम्म, कुछ भी अगर हम नाम जप करते हैं भगवान को दान कर दें, या कुछ पुण्य करते हैं भगवान को दान कर दें, तो ये दान, दान से कल्याण होगा। प्रकट चार पर धर्म के कलमा एक प्रधान, एन के विधि के ने दान करे कल्याण। जीव का इस युग में दान करने से कल्याण होगा।
महाराज जी जैसे देख रहे हैं अभी पूरे, जैसे कि हमारे धर्म में जैसे आपने बताया, आपने देखा अभी हम पर यहाँ पर भी देख रहा हूँ राम जी की फ़ोटो लगी है, कृष्ण जी की लगी है, गणेश जी की लगी है, हनुमान जी की है। मतलब कहा जाता है इतने हमारे धर्म में देवता बताए गए हैं कि घर का अगर मंदिर में अगर फ़ोटो रखें पूरा घर छोटा पड़ जाता है।
जी
तो अब ऐसा क्या करें कि सभी भगवान को प्रसन्न कर सकें। गणेश जी भी प्रसन्न, क्यों गणेश जी की अलग पूजा बताई गई है, इस समय गणेश जी की पूजा करनी तो वो भी अनिवार्य हो गई। अब इस समय माता जी की पूजा बताई गई है, अब बल के लिए हनुमान जी की पूजा हो गई। तो हर जगह एक एक चीज़ मांगने की एक एक भगवान की हमारी निर्धारित किया गया है। तो ऐसा कौन से मंत्र है या ऐसा कौन सभी भगवान का नाम आए?
जी देखिए, इष्ट अपने ऊपर है, हम क्या चुनाव कर रहे हैं किस इष्ट का, चुनाव अपने ऊपर यह है निर्भर करता है। इष्ट हम किस इष्ट को अपना मानते हैं।
हम्म,
शांति परिचय। तो पहली बात इष्ट अपना चुनाव करना चाहिए कि किस भगवान को हम अपना इष्ट बनावें।
हम्म, अच्छा,
पहली बात यह, राम जी को या कृष्ण जी को या हनुमान जी को या शिव जी को, किसको हम इष्ट बनावें।
हम्म, इष्ट एक होना चाहिए, इष्ट एक होना चाहिए,
इष्ट एक होना चाहिए। इष्ट एक हो गया, अब इष्ट देव हमारे एक हो गए। अब ऐसा नहीं है कि हम दूसरे मंदिर में न जाएं, हम दूसरे मंदिर में जाएं, हाँ, लेकिन उन उन भगवान से, उन देवताओं से हम क्या मांगें। हमारे जो इष्ट देवता हैं उनमें हमारा प्रेम बढ़े, उनकी भक्ति हमको प्राप्त हो, ये मांग करना चाहिए उनसे। जैसे हाँ हाँ जैसे उदाहरण के लिए उदाहरण के लिए बता रहे हैं, श्री तुलसीदास जी महाराज ने विनय पत्रिका की रचना की।
संसारिक चीज़ नहीं मांगनी चाहिए।
सबसे पहले गणेश जी का वंदन है उसमें।
हाँ,
गाइए गणपति जगवंदन शंकर सुवन भवानी नंदन, सिद्ध सदन गज बदन विनायक, कृपा सिंध सुंदर सब लायक, मोदक प्रिय मुद मंगल दाता, विद्या वारिध बुद्ध विधाता।
कैसे?
इतना गणेश जी का स्तुति कर दिया श्री तुलसीदास जी ने। अब उनसे मांग क्या कर रहे हैं?
हम्म,
ये नहीं कह रहे गणेश जी आप हमारे हृदय में वास करिए, ये नहीं मांग रहे हैं। क्या कह रहे हैं कि हमारे जो इष्ट देवता हैं श्री सीताराम जी महाराज, तो मांगत तुलसीदास कर जोरे, बसहि राम सिय मानस मोरे।
हम्म,
हे गणेश जी, हम आपसे आशीर्वाद मांगते हैं कि श्री सीताराम जी महाराज हमारे मन मंदिर में निवास करें। इसी प्रकार से शंकर भगवान की स्तुति, भैरव जी की स्तुति, गंगा जी की, यमुना जी की, हनुमान जी की, यहाँ तक कि लक्ष्मण जी की, भरत जी की, शत्रुघ्न जी की, जानकी जी की भी वंदन किए हैं। और अंत में कह रहे हैं श्री सीताराम जी चरण में प्रेम भक्ति हमको चाहिए, आशीर्वाद दीजिए सब लोग मिल करके। उपासना ऐसे की जाती है।
मतलब अपने इष्ट की ना भूलें, इष्ट अपना एक रखें।
ये
महाराज जी, जैसे कि आज की एक छोटी सी माफ़ी चाहता हूँ, विभीषण जी का नाम लेके मैं एक सवाल करना चाहता हूँ। किसी साधक का है तो पहले किया हुआ था, मुझे उसका समाधान मेरे को लगता है आपके पास मिलेगा। एक कहावत बनी हुई है, घर का भेदी लंका ढाए, ये आपने शायद सुनी होगी। जो विभीषण जी जैसे अपने भाई को मरवा कर, रावण को मरवा कर राम जी का हित किया है या अहित किया है? राम जी के लिए हित किया है, क्या किया?
देखिए, विभीषण जी ने मरवाया नहीं, विभीषण जी ने ये नहीं कहा कि अब मारिए,
लाइक भेद बताया।
भेद बताया, वो भी क्यों बताया? क्योंकि विभीषण जी तो भगवान के भक्त हैं। एक प्रकार मान चले विभीषण जी हैं, जो हम लोगों के अंतःकरण में जो सुमति है, वह विभीषण जी के प्रतीक, कुमति रावण के प्रतीक, धर्म अधर्म का प्रतीक। तो ये कहते लोग हैं घर के भेदी अलंकार ढाए, हाँ, लेकिन अगर देखा जाएगा राम इच्छा से तो विभीषण जी ने रावण को समझाने का कितना प्रयास किया था, लात भी खाया है, हाँ? लात मारा था रावण ने, अस्क की ने चरण प्रहारा, अनुज गहे पद बार ही बार। विभीषण जी ने उनके चरण पकड़ के, रावण के चरण पकड़ करके बार बार समझाने का प्रयास किया कि आपका हित राम भजे हित नाथ तुम्हारा, हाँ, आप पिता के समान हैं, बड़े हैं, भले ही आपने हमको चरण का प्रहार किया है, लात मारा है, हमें इस बात का दुख नहीं है, लेकिन अभी भी हम बार बार आपसे प्रार्थना कर रहे हैं कि आपका इसमें हित जो है तभी है जब आप जो है राम जी को भजन करेंगे, राम जी को अपना मानेंगे। तो इसमें विभीषण जी ने बहुत अच्छा उपदेश किया। और <clears throat> ये तो देहात में एक कहावतें हैं बन गई हैं, बाकी एक बार विभीषण जी ने नहीं कहा कि आप मारिए राम जी से, कहीं लिखा हो रामायण बताइए, चल कहावतें बनी।
ये कहावत बन गई है। महाराज जी जैसे कि एक कहा गया है, जो लड्डू खाया वही बता सकता है कितना मीठा है।
जी
तो आप तो सन्यासी है, आपके इस जीवन से पूरा जीवन दिया है, और जैसे नए साधक है, नए मेरे भाई बंधु माताएं जुड़ना चाहती है या इस जीवन को अपनाना चाहती है, तो इस आपके जीवन का अनुभव कैसा रहा संत बनने के बाद?
जी, अनुभव इतना अच्छा रहा कि इतना सुखमय जीवन हमको लग रहा है भगवान के भजन में, भगवान की भक्ति में, कि कभी-कभी तो ऐसा लगा करता है कि जो भक्ति नहीं कर रहे हैं उनसे ज़्यादा अपराधी कोई नहीं है। कभी-कभी ऐसा हमको लगता है अंतःकरण से, दुख मतलब अपना दुख बता रहे हैं।
अच्छा। हम्म,
और <clears throat> केवल हम ही को नहीं, इस बात को गोस्वामी जी ने लिखा भी है, जिसने भगवान का भजन नहीं किया तो आत्मा हन गति जाए, उसने अपने आत्मा का हनन किया, आत्महत्यारा है वो।
अच्छा।
हाँ, जो न तरे भव सागर नर समाज असपाई, सो कृत निंदक, वो निंदक है वो, सो कृत निंदक मंदमती, वो मंद की है यानी मति की मंद है, आत्मा हन गति जाए, जो आत्मा हनन करने का जो पाप लगता है वो उसको पाप लगेगा। जो ऐसे जो है मनुष्य का तन पा करके भगवान का भजन नहीं किया और अपना कल्याण नहीं किया, अपना लोक परलोक नहीं बनाया, उसको जो आत्मा का हनन करने का, आत्महत्या का जो पाप लगता है वो उसको लगेगा।
तो हमने इसका अनुभव किया है और पढ़े भी हैं। तो कभी कभी ऐसा लगता है कि जो भजन नहीं कर रहे हैं तो उनसे ज़्यादा जो है अपराधी कोई नहीं।
महाराज जी, जैसे कि कोई भी पढ़ाई करते हैं उसमें एक ऐसा घटना घटती है कि उसकी या तो उसकी तरफ और बढ़ा देते हैं या उससे मुख मोड़ देते हैं। कोई अपराधी हो तो या तो अपराधी और बढ़ जाएगा, अच्छा कर्म जैसे आपने संत में ऐसी कोई घटना घटी होगी जीवन में जिससे आपको वापस मुड़ के उस तरफ नहीं गए और इस तरफ आप आकर्षित रह गए, ऐसी कोई सत्य घटना बताइए।
हम्म, कैसे मतलब समझे नहीं।
जीवन में जो आध्यात्मिक रूप में आपको चमत्कार रूप में जीवन में घटना घटी जिसमें आस्था और बढ़ गई, जैसे हमारी भी उस घटना को सुन के हमारे भारतवासियों की आस्था और बढ़ गई, आपकी सत्य घटना पर बताइए।
जी जी। अब क्या है कि <clears throat> ये जो अनुभव है, अनुभव जबकि बताने की वस्तु नहीं है, फिर भी आप पूछ रहे हैं तो कुछ बता दे रहे हैं। अयोध्या जी में पढ़ाई करते थे तो नित्य हनुमान जी के मंदिर में जाते रहे दर्शन करने, हनुमानगढ़ी। हनुमान जी एक दिन आ गए स्वप्न में, आधे हम सो रहे थे, आधे जग रहे थे। और हनुमान जी महाराज ने कहा कि तुम पढ़ लिख करके संसार की नौकरी करना चाहते हो, पढ़ लिख करके संसार की नौकरी करना चाहते हो। हम कुछ बोलना चाह रहे थे लेकिन आवाज़ नहीं निकल रही थी, सुबह का समय था।
बोल
इतने कह करके वो अंतर्ध्यान हो गए, चले गए। हमने गुरु जी को बताया तो गुरु जी ने कहा कि भगवान की नौकरी है भगवान का भजन, संसार की नौकरी जानते ही हो। हुँ? तो भगवान की नौकरी करना है तो भजन करो, और संसार की नौकरी है राम इच्छा से जो भी है, मास्टर बनो या या और कोई है पद में जाओ, हाँ, ये सब राम इच्छा से, ये भी संसार की सेवा भी है, महाराज ने बताया। तो उस समय से महाराज ने तो बताया, लेकिन उस समय जो हनुमान जी का रूप था उसका चिंतन करते करते अपने आप को, हमारा हमको अंतःकरण की जो भाव है, भक्ति है, वो पुष्ट होने लगी। संसार से धीरे धीरे अपना मन हटने लगा और भगवान की तरफ रुचि बढ़ने लगी। और राम जी की इच्छा से पढ़ने बहुत कमज़ोर थे, एक चौपाई हमको याद नहीं आती थी, नहीं होती थी, लेकिन हनुमान जी की कृपा से इस समय जो है, हाँ?
पूरी रामायण कंठस्थ
<laughs> भगवान की कृपा से खूब आता है।
महाराज जी, जैसे कि माफ़ी चाहता हूँ कि सत्संग हमने आपके ली, लेकिन क्या मैं तो बहुत सारे सत्संग है, लेकिन क्या मैं आपके पास वापस आ सकता हूँ इस सत्संग?
बिल्कुल, आप तो चौबीसों घंटा आप है, आप तो अपने हैं, आप कभी भी आ सकते हैं।
हाँ, मुझे क्या है,
इसमें आनंद आता है, इसमें आपको भी फायदा होगा, लाभ होगा, जानकारी होगी, हमको भी होगा, हाँ, उसका पुनरावृत्ति होती रहेगी तो हमको भी उसमें राम से आनंद आएगा।
जी जी हम्म
हाँ।
जी जी महाराज जी, लास्ट में मेरा एक पर्सनल सवाल करता हूँ, मेरे खुद का निजी सवाल है।
महाराज जी जैसे कि एक विलोप होता है ना, जैसे बिछड़ने का, जैसे शरीर से हाथ खींच के अलग करते हैं, जैसे कितना दर्द होता है, कभी-कभी उतना दर्द उस देव इष्ट को देखकर होता है कि मुझे हनुमान या जो भी इष्ट है मेरे, उसको मुझे आना चाहिए।
हाँ होता है। हाँ जी।
मैं इतना उनको जीवन दे दिया हूँ, उनके लिए मैंने घर त्याग दिया, महीनों महीनों तो घर नहीं जा रहा हूँ, और मैंने को इतना एहसास हुआ कि संत के रूप में मुझे कहीं मिलेंगे।
हाँ जी।
तो कभी-कभी रोना आता है कि एकांत में चिल्लाऊं कि वो क्यों नहीं आ रहा है, तो कभी ये क्यों होता है?
हम्म जी।
और जैसे भी आपने देखा मुझे दो तीन बार भावुक हो गए जब आपने हनुमान जी का नाम ले रहे थे, गुरु का, तो क्या कारण है ऐसा हो जाता हूँ?
हाँ। ये देखिए, ये है जो अभी अभी जो चर्चा हो रही थी तो हमने आपके भाव को समझा। आपके अंदर भक्ति महारानी है और अपने इष्ट के प्रति बहुत लगाव है आपको, और ऐसे भाव वाले बहुत कम हमारे पास आते हैं जैसे भाव आपका है। इस तरह के लोग अगर उनकी ये संख्या बढ़े तो कितना आनंद आवे, है ना। तो राम जी की इच्छा, इसका हमने भी अनुभव किया है। तो शुरू शुरू में क्या होता है, तड़पन होती है, हैं?
हाँ, तड़प होती जैसे मछली बिना पानी तड़पे।
तड़प होती है। हाँ हाँ, जिस प्रकार से मछली को जल से बाहर निकाल दीजिए, तड़पती रहती है, हाँ, फिर उसको मछली को जल में छोड़ दीजिए, शांति मिल जाती है।
साथ
तो पहले तड़पन होता है इसमें, खूब तड़पन होता है, व्याकुलता होती है, आंसू बहता है, अकेले में भी राम से गाना रोना आदि आदि सब होने लगता है। हाँ, दूसरा देखता है, कहता है कि ये पागल हो गया है।
पागल है, हाँ मुझे पागल कहते हैं, सत्य कहते हैं, सभी, सभी, सभी पागल कहते हैं कि बाबा तेरे को कुछ ने खिला दिया, बाबा ने कुछ खिला दिया तो बाबाओं के पीछे भाग रहा है।
<laughs> हाँ हाँ। <laughs> ऐसे लोग क्या करते हैं, ये जिसको ज्ञान नहीं है वो ऐसे क्या करते हैं। लेकिन ये बहुत उच्च कोटि का ये है, राम इच्छा से लक्षण माने गए हैं। तो कहने मतलब ये ये है, जब ऐसा भाव आवे तब समझ लिए कि हमारी गाड़ी अच्छी लाइन पर चल रही है।
हम्म।
तड़पन हो उनके लिए, उनकी याद में हमारे यह है जो रुआ हैं खड़े हो जाएं, हैं, और हमारी वाणी गदगद हो जाए, नेत्रों से आंसू बहने लगे। ये लक्षण बताए गए हैं। राम जी कहते हैं, ममगुन गावत पुलक शरीरा, और गदगद गिरा नयन बहनेरा। भाई जिस घड़े में जल ही नहीं है वो क्या छलकेगा? हुँ?
सही है
जो घड़ा सूखा पड़ा है वो क्या छलकेगा? जो घड़ा भरा है वही तो छलकेगा ना। है?
जी
तो भाव भक्ति से जो भरा हुआ है जो शरीर, उसी के आंख से आंसू बह सकते हैं। हुँ?
जी
तो इसीलिए बहुत बड़ी प्रसन्नता हुई आप लोग आए, और इसी इसी तरह से राम इच्छा से आप लोग आते जाते रहें।
बहुत मैं आप जैसे कि महाराज जी से मैंने सत्संग ली, सवाल तो क्या पता मैं बहुत लिख है, लेकिन पहला प्रश्न पूरा किया।
और आपके भाव
महाराज जी ने हर सवाल का विस्तार से हमें आंसर दिया, विस्तार से हमें समझाया, गश्ती वालों को समझ सके। और कभी-कभी माफ़ी चाहता हूँ, ऐसा हो जाता हूँ क्योंकि एक होता है ना कि अपनी पसंद की अगर सब्ज़ी बन रही है, खुशबू आ जाए तो हम वहाँ चले जाते हैं। अब अपनी पसंद की जब सत्संग आ रही है, दिमाग ऐसा लगता है कि मेरा ही है। जैसे अपना आईना देखते हैं, अपना आईने में अपने आप को देख के कितना निहारते हैं कोई भी मेरे माताएं बहनें, उसी तरह अपने आप को निखारने लग गया कि मैं अपने आप को देखने लगे महाराज जी के अंदर कि कभी क्या ये भी मुझे फल मिले, ऐसा मुझ पर ही भी भगवान अपनी कृपा करे। और कहा भी जाता है, मैं सभी से एक छोटा सा निवेदन करता हूँ, कोशिश करें तीन घरों में कभी खाली मत जाना, गुरु के घर, बहन के घर और देवताओं के मंदिर। चौथा श्री कृष्ण लीला से सीखा, मित्र के घर भी खाली नहीं जाता। और भगवान संत भगवान तो भगवान है, चंदन का वृक्ष है, संत वो वायु है जो दूसरों को चंदन की महक देके चंदन चंदन की तरह बना देते हैं। हालांकि ये ध्यान रखें, कभी भी वो संतों के पास जाएं तो दीन भाव से अपना ये मत दिखाना मैं डॉक्टर हूँ, कलेक्टर हूँ, वहाँ सर झुका के जाओगे तो आगे आप बढ़ते जाओगे। फिर मिलते हैं अगली बार संतों के पास आऊँगा, आपका कोई सवाल हो ज़रूर भेजना मुझे। फिर मिलते हैं नए संत महात्मा के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम, जय सीताराम। हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। जय गुरुदेव, जय संतों की जय महाराज जी की।
बहुत अच्छा। हरे शरण जय
अरे महाराज जी के माफ़ करना, थोड़ा सा हो जाता हूँ वैसे।
नहीं, बहुत अच्छा आनंद आया आपको भाव भक्ति भी है।